दोस्तों, आप देख रहे हैं मित्सुबिशी इन्वर्टर एयर कंडीशनर का ये मॉडल और मेरे हाथ पे है इस एयर कंडीशनर का ये remote control. और आज के इस वीडियो में मैं आपको इस remote control के एक एक फंक्शन के बारे में डिटेल में बताऊंगा। तो इस वीडियो को आप बिना स्किप करके जरूर देखिएगा ताकि आपको इस रिमोट फंक्शन के एक एक फीचर के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ में बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पे आपको इसी तरीके के useful videos time to time मिलते रहेंगे जो कि आपका नॉलेज बढ़ाते रहेंगे। तो दोस्तों, कुछ इस तरीके से मित्सुबिशी के इन्वर्टर एयर कंडीशनर का remote control का यहाँ पर हमें लुक्स दिखता है। जैसे कुछ यहाँ से हम थोड़ा सा पुश करके इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पर जितने भी अदर फीचर्स दिए हुए हैं उन सारी इन्फॉर्मेशन आपको जो है वो विजिबल हो जाएगी। टॉप में लेकिन बात करें तो दोस्तों पावर ऑन और ऑफ का बटन हमें देखने को मिलता है, जिससे कि हम एयर कंडीशनर को ऑन कर सकते हैं और ऑफ भी कर सकते हैं। फिलहाल एयर कंडीशनर ऑन है तो दोस्तों आपको सारी डिटेल्स स्क्रीन पर दिख पा रही होगी, जिसमें एयर कंडीशनर का टेम्परेचर या अदर डिटेल्स विजिबल हो रही है। दोस्तों, जब कभी भी हम फर्स्ट टाइम एयर कंडीशनर को ऑन करते हैं ऑन बटन से, तो एयर कंडीशनर थोड़ा सा लेट cooling आपको प्रोवाइड करता है, क्योंकि हर एक इन्वर्टर एयर कंडीशनर के कंप्रेसर में आपको टाइम डिले की सेटिंग देखने को मिलती है और तीन मिनट का टाइम लगता है एयर कंडीशनर को cooling डिलीवर करने में। तो आप फर्स्ट टाइम अगर एयर कंडीशनर को स्टार्ट कर रहे हैं तो बिल्कुल आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। एयर कंडीशनर के कंप्रेसर में टाइम डिले की सेटिंग दी हुई है तो हो सकता है कि cooling आपको थोड़ी सी देर से देखने को मिले, तो एक नॉर्मल प्रोसेस है, आपको चिंता करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अब हम दूसरी कीज़ के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, जस्ट नीचे यहाँ पर फैन स्पीड की की दी हुई है, इसे हम जैसे प्रेस करेंगे तो आप फैन की स्पीड को इंक्रीज कर सकते हैं और कम भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर फोर टाइम स्पीड दी हुई है, तो एक से लेकर चार तक। तो आप जिस किसी भी फैन की स्पीड पे कंफर्टेबल फील करें उस हिसाब से आप स्पीड को सेट कर सकते हैं। मैक्सिमम फोर है, वैसे आइडियली अगर आप दो पर रखेंगे तो वो एक यूनिवर्सल जो है वो फैन की स्पीड मानी जाती है, लेकिन अगर आप उससे भी कम में सेट करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप कर सकते हैं। उसके अलावा बात करें दोस्तों यहाँ पर टेम्परेचर प्लस माइनस की की के बारे में, तो सीधी सी बात है डाउन की से हम जो है वो टेम्परेचर को कम कर सकते हैं और अप वाले की से जो है वो हम टेम्परेचर को इंक्रीज़ कर सकते हैं। नॉर्मली जो डिफ़ॉल्ट टेम्परेचर होता है वो 24 डिग्री ही होता है और आपको एयर कंडीशनर भी 24 डिग्री पर ही चलाना चाहिए, जो कि ह्यूमन बॉडी के लिए एक बिल्कुल सही टेम्परेचर माना जाता है। अगले फीचर की बात करें वो है मोड का फीचर। दोस्तों, मोड के फीचर के अंदर आपको अलग अलग मोड्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि अभी हमने प्रेस किया तो यहाँ पर ड्राई मोड का ऑप्शन आ रहा है। ड्राई मोड जो है वो रेनी सीजन में यूज़ किया जाता है, क्योंकि जब कभी भी बरसात होती है तो रूम में जो भी ह्यूमिडिटी लेवल है वो काफ़ी बढ़ जाता है और उसको कम करने के लिए हमें ड्राई मोड यूज़ करना चाहिए। ड्राई मोड में एयर कंडीशनर जो है वो लो वोल्टेज पर परफॉर्म करता है, यानी कि कंप्रेसर लो वोल्ट पे काम करता है और फैन की स्पीड इंक्रीज हो जाती है, जिससे कि ह्यूमिडिटी लेवल आपके रूम से काफ़ी कम हो जाता है और आपको एक कंफर्टेबल इन्वायरमेंट मिलता है। ड्राई मोड को यूज़ करने से दोस्तों पावर सेविंग भी अच्छी खासी होती है, तो खासकर रेनी सीजन में जब कभी भी चिपचिपा माहौल हो जाए तब आपको ड्राई मोड जरूर यूज़ करना चाहिए। ड्राई मोड के बाद दोस्तों जैसे हम मोड को प्रेस करते हैं तो यहाँ पर एक सिंबल बना हुआ आता है, इसका मतलब ये है कि एयर कंडीशनर जो है वो फैन मोड पर चल रहा है। फैन मोड पर एयर कंडीशनर जब भी चलेगा तो आपको फैन से एयर मिलेगी, यानी कि cooling एयर कंडीशनर उस दौरान आपको नहीं प्रोवाइड करेगा। अगर आप केवल फैन मोड पर चलाना चाहते हैं तो फैन मोड पर भी यूज़ कर सकते हैं।
अगले मोड की बात करें तो दोस्तों वो है कूल मोड। कूल मोड जो है वो हम समर सीजन में यूज़ करते हैं। नॉर्मली हम एयर कंडीशनर से cooling ही लेते हैं, तो कूल मोड पर ही हमें एयर कंडीशनर यूज़ करना होता है और आप जो भी टेम्परेचर प्लस माइनस करना चाहते हैं वो कूल मोड पर आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट की की बात करें दोस्तों, यहाँ पर दो बटन दिए हुए हैं जिसमें हाई और इको दोनों है। हाई का मतलब यह है कि दोस्तों आप हाई पे जब कभी भी एयर कंडीशनर को यूज़ करेंगे तो यहाँ पर एक सिंबल बना हुआ आ जाएगा। इसका मतलब ये है कि एयर कंडीशनर जो है वो अपनी मैक्सिमम कैपेसिटी में काम करेगा और आपको ज़्यादा cooling प्रोवाइड करेगा। अगर आप चाहते हैं कि आपको ज़्यादा cooling एयर कंडीशनर प्रोवाइड करे, खास करके अगर आप कहीं बाहर से आए हैं और ये चाह रहे हैं कि आपका जो रूम है वो जल्दी से ठंडा हो जाए, तो आप हाई मोड पर एयर कंडीशनर को यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आपको लगातार इस मोड पर एयर कंडीशनर को यूज़ नहीं करना है, क्योंकि कंप्रेसर जो है वो मैक्सिमम वोल्टेज पर काम करता है और ऐसे में आपका बिजली का बिल भी ज़्यादा आ सकता है। तो cooling तो ज़रूर फास्ट मिल जाएगी, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि उस ड्यूरेशन में आपको cooling मिले तो फॉर अ टाइम आप ये फीचर यूज़ कर सकते हैं। इसी की के अंदर दोस्तों एक और की दी हुई है, वो है इको की। इको बटन आप जैसे दबाएंगे दोस्तों यहाँ पर आपको इको का सिंबल विजिबल हो जाएगा और इको में एयर कंडीशनर जो है वो आपको पावर सेविंग अच्छी खासी प्रोवाइड करता है एक डिसेंट cooling के साथ में। इस फीचर को आप नाइट के समय ज़रूर यूज़ करें, क्योंकि नाइट में टेम्परेचर इतना ज़्यादा होता भी नहीं है और अगर आप इस फीचर को यूज़ करेंगे उस दौरान तो आपको एक अच्छी कंफर्टेबल cooling मिलेगी, साथ में आपकी अच्छी खासी पावर सेविंग भी हो जाएगी। अब बात करते हैं दोस्तों नीचे की ओर दी हुई की के बारे में। तो यहाँ पर एल एन आर की की दी हुई है। इसका मतलब ये है कि ये दोस्तों लेफ्ट एंड राइट आपको एयर फ्लो देखने को मिलेगा। तो आप इस की को जैसे प्रेस करेंगे तो इंडोर यूनिट के जो अंदर के ब्लोअर है वहाँ से जो एयर डायरेक्शन आपको मिलती है, की को प्रेस करने में लेफ्ट एंड राइट जो है वो रोटेशन होना स्टार्ट हो जाएगा। और अगर आप अप एंड डाउन की को प्रेस करेंगे तो ब्लोअर की अभी आप मूवमेंट भी देख पा रहे होंगे। इस तरीके से यहाँ पर ब्लोअर जो है वो आपको अप एंड डाउन cooling देना शुरू कर देगा। आप नॉर्मली जिस किसी भी डायरेक्शन में सेट करना चाहते हैं उस डायरेक्शन में भी अगर आप सिंगल टाइम प्रेस करते हैं तो वो सेट हो जाती है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि वो कंटिन्यू मोड में अप एंड डाउन होती रहे तो आपको एक या दो तीन बार प्रेस करनी होती है। उसके बाद जो इंडोर यूनिट का ब्लोअर है वो कंटिन्यूसली जो है वो मूवमेंट करना शुरू कर देता है और आपको एक अच्छी डिसेंट cooling प्रोवाइड करता है अप एंड डाउन, यानी कि लगातार चलता रहता है और आपको एक अच्छी cooling प्रोवाइड करता है। तो ये एयर फ्लो का जो फीचर है, यानी कि आप स्विंग फीचर भी बोल सकते हैं, अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप यूज़ कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करें वो है थ्री डी ऑटो। तो आपको तीन अलग अलग डायरेक्शन में जो है वो एयर मिलना शुरू हो जाती है अगर आप थ्री डी ऑटो पर सेट करते हैं और ऑटोमेटिकली एयर कंडीशनर जो है वो एयर फ्लो को मैनेज करता है और थ्री डिफरेंट डायरेक्शन में आपको एयर फ्लो देखने को मिलता है, जिससे कि आपका रूम भी अच्छा ठंडा होता है और आपको एक अच्छा कंफर्टेबल इन्वायरमेंट मिलता है। इन फीचर्स को दोस्तों आपको तब यूज़ करना चाहिए जब आपको ज़्यादा cooling की रिक्वायरमेंट हो, अदरवाइज आप ऑटो मोड पर भी एयर कंडीशनर को यूज़ कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करें वो है साइलेंट का। आप चाहते हैं कि एयर कंडीशनर का जो ब्लोअर है अगर वो ज़्यादा नॉइज़ कर रहा है और फैन की स्पीड को कम करना चाहते हैं, सपोज अगर आपको कुछ इमरजेंसी कॉल आ गया और आप चाहते हैं कि इंटरप्शन आपको बिल्कुल ना आए, तो आप साइलेंट बटन को जैसे ही यूज़ करेंगे तो उस कंडीशन में जो ब्लोअर है उसकी जो फ़ैन की स्पीड है वो काफ़ी कम हो जाएगी और आपको नॉइस ना के बराबर देखने को मिलेगा। मान के चल सकते हैं कि बिल्कुल नॉइस नहीं देखने को मिलेगा। दोबारा अगर आप इस की को प्रेस करेंगे तो एयर कंडीशनर वापस जो भी डिफ़ॉल्ट पहले की सेटिंग थी उसी मोड पर वापस चला जाएगा। अब हम नेक्स्ट कीज़ के बारे में बात करते हैं दोस्तों। यहाँ पर हमें जो कीज़ दी हुई है ऑन टाइमर की या ऑफ टाइमर की, तो अगर आप चाहते हैं कि एयर कंडीशनर आपकी टाइमिंग के हिसाब से चले तो ऑन टाइमर पर जैसे आप बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक ऑन का बटन आ जाता है। उसके बाद टाइमिंग आप जो है वो इस अप एंड डाउन की से सेट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि दस दस मिनट के स्लॉट आ रहे हैं। जो भी आप क्लॉक सेट करेंगे वो क्लॉक सेट करने के बाद आपको सेट बटन पर क्लिक करना होता है, तो आपका जो भी टाइमर ऑन है वो सेट हो जाता है। और अगर आप नहीं करना चाहते तो कैंसिल बटन पर क्लिक करेंगे तो वो प्रोसेस आगे नहीं बढ़ेगी। वहीं पर टाइमर ऑफ बटन पर अगर आप कोई भी टाइमिंग सेट करना चाहते हैं तो जैसे यहाँ पर थोड़ा लगाइए तो ऑफ टाइमर की जो भी सेटिंग आप चाहते हैं कि सेट करें, उसके बाद दोबारा अगर आप सेट बटन पर क्लिक करेंगे तो टाइमर ऑफ का बटन भी प्रॉपर सेट हो जाएगा। बोलने का मतलब ये है कि आप चाहते हैं कि एक पर्टिकुलर टाइमिंग पर एयर कंडीशनर ऑन हो और, और आपकी जो भी टाइमिंग सेट की हुई है उस टाइम पर ऑटोमेटिकली एयर कंडीशनर ऑफ हो जाए। तो ये टाइमर ऑन और टाइमर ऑफ के सेटिंग आप कर सकते हैं, जिसमें ऑन टाइमर से आप टाइमिंग क्लॉक सेट करें और सेट बटन पर क्लिक कर दें, सेट हो जाएगी। ऑफ टाइमर में आप क्लॉक सेट करें और सेट बटन पर क्लिक करें तो हो जाएगी। अगर आप दोबारा उन्हें ऑफ करना चाहते हैं तो जो भी टाइमर ऑन है उसको बटन पे क्लिक करेंगे और प्रोसेस को कैंसिल करेंगे तो टाइमर को आप ऑफ भी कर सकते हैं। सेम प्रोसेस यानी कि टाइमर ऑफ को भी आप यहाँ पर क्लिक करने के बाद में कैंसिल बटन पर क्लिक करेंगे तो आप जो भी आपने टाइमिंग सेट करी उसे आप कैंसिल भी कर सकते हैं। ऑन और ऑफ दोनों के ही यहाँ पर फंक्शंस दिए हुए हैं और इन पांचों की की हेल्प से आप ये प्रोसेस कर पाएंगे। अगले फीचर की बात करते हैं, वो है स्लीप मोड। स्लीप मोड दोस्तों नाइट के समय यूज किया जाता है। पहले मैं आपको बता दूं कि स्लीप मोड की ज़रूरत होती क्यों है। दोस्तों आप सभी को पता होगा कि नाइट के समय में जैसे जैसे रात होती जाती है वैसे वैसे टेम्परेचर डाउन हो जाता है। जैसे कि हम जिस समय सो रहे हैं उस समय टेम्परेचर ज़्यादा है, मिड नाइट को टेम्परेचर थोड़ा डाउन होगा, अर्ली मॉर्निंग में काफ़ी ज़्यादा डाउन हो जाता है। तो स्लीप मोड को भी वैसे ही डिज़ाइन किया गया है। स्लीप मोड पे जैसे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर टाइमिंग ओवर्स आ जाते हैं। टाइमिंग ओवर्स आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। मैक्सिमम दस घंटे की टाइमिंग प्रोसेस दी हुई है। जो भी आप टाइमिंग सेलेक्ट करेंगे उसके बाद आपको सेट बटन पे क्लिक करना होता है और आपका जो भी टाइमिंग जिस समय आपने स्टार्ट किया, सपोज अगर आप रात को दस बजे सो रहे हैं तो दस बजे अगर आपने स्लीप मोड स्टार्ट कर दिया और आपने आठ घंटे के लिए किया तो सीधी सी बात है सुबह दस बजे से रात को दस बजे से लेकर जिस समय आपने स्टार्ट किया तब से लेकर सुबह की छः बजे तक स्लीप मोड काम करेगा। और इस दौरान क्या होगा कि दोस्तों एयर कंडीशनर जो है वो रेगुलर इंटरवल्स में टेम्परेचर को इंक्रीज़ करेगा, यानी एक डिग्री टेम्परेचर को इंक्रीज़ करेगा और ऐसा एयर कंडीशनर जो है वो मैक्सिमम तीन बार करेगा। हर एक एयर कंडीशनर की जो स्लीप टाइमिंग की जो प्रोसेस होती है, टेम्परेचर इंक्रीज करने की जो टाइमिंग होती है वो डिफरेंट डिफरेंट होती है। तो उस हिसाब से जैसे जैसे रात में टेम्परेचर जो है वो डाउन होता जाता है वैसे वैसे एयर कंडीशनर भी अपने टेम्परेचर को इंक्रीज करता है। तो उस समय ऐसा क्या होता है कि दोस्तों आपको cooling भी ज़्यादा देखने को नहीं मिलती है। सीधी सी बात है, जितनी कंफर्टेबल cooling की आपको रिक्वायरमेंट है उतनी cooling आपको मिलती रहती है, आपके नींद भी डिस्टर्ब नहीं होती है। और स्लीप मोड यूज़ करने के फ़ायदे ये हैं कि दोस्तों आपको अच्छी खासी पावर सेविंग भी होती है। तो स्लीप मोड को ज़रूर आपको यूज़ करना चाहिए। कंपनी ने दिया ही इसलिए फीचर है कि आप नाइट के समय से यूज़ करें, एक कंफर्टेबल इन्वायरमेंट को एंजॉय करें, साथ में पावर सेविंग भी करें। अब बात करते हैं नेक्स्ट फीचर की, वो है वीकली। वीकली का मतलब यह है कि दोस्तों जैसे हम वीकली पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर वीकली का एक आइकन बना हुआ आ जाता है। अब यहाँ पर जो भी आपका टाइमर ऑन है, टाइमर आप वीकली ऑन कर सकते हैं या वीकली ऑफ कर सकते हैं। तो वीक के हिसाब से आप अपने हिसाब से सेटिंग कर सकते हैं और आप टाइमर ऑन और ऑफ की प्रोसेस को मैनेज कर सकते हैं। नेक्स्ट बटन है टाइम सेटअप। अगर आप remote control के क्लॉक की टाइमिंग सेट करना चाहते हैं, आपकी जो भी टाइमिंग दी हुई है तो आप टाइम सेटअप पर क्लिक करके जो भी प्रोसेस है उस प्रोसेस के थ्रू कर सकते हैं। अगली की है क्लीन बटन। क्लीन बटन को जैसे आप प्रेस करेंगे तो एयर कंडीशनर इंडोर यूनिट की इवेपोरेटर कॉइल्स या जिसे हम cooling कॉइल्स भी कहते हैं उसको क्लीन करता है। ये फीचर कब काम करेगा वो मैं आपको प्रोसेस बता देता हूँ। जैसे आप क्लीन बटन पर क्लिक करेंगे उसके बाद में वर्किंग मोड में लाने के लिए आपको ऑफ बटन पर क्लिक करना होता है, यानी कि पावर ऑफ बटन पर आप क्लिक करेंगे तभी ये प्रोग्राम रन होगा। उस दौरान एयर कंडीशनर के जो इंडोर यूनिट का जो फ्लिप कवर है वो पूरी तरीके से क्लोज हो जाएगा और एयर कंडीशनर दो घंटे का एक प्रोग्राम रन करेगा। उसके उस प्रोग्राम के दौरान इंडोर यूनिट की cooling कॉइल्स को प्रॉपर तरीके से क्लीन करेगा, क्योंकि नॉर्मली क्या होता है कि काफ़ी सारा मॉइस्चर फ्रीज हो जाता है cooling कॉइल्स के ऊपर या डस्ट पार्टिकल फ्रीज हो जाते हैं, या फिर हम बात करें कि फंगल भी कभी कभी एयर कंडीशनर की इंडोर यूनिट की cooling कॉइल्स पर फ्रीज हो जाती है, तो उसको प्रॉपर तरीके से मेल्ट करता है, यानी कि पहले आइस फ्रीज करता है, उसके बाद मेल्ट करता है और उसके बाद प्रॉपर क्लीन करता है। तो मैक्सिमम दो घंटे का प्रोग्राम रन करेगा एयर कंडीशनर और आपकी इंडोर यूनिट की cooling कॉइल्स को प्रॉपर तरीके से क्लीन करेगा। ये फीचर काफ़ी उपयोगी है। अगर आप ऐसे इलाके से बिलोंग करते हैं जहाँ पर डस्ट बहुत ज़्यादा रहती है तो आप कम से कम एक महीने में एक बार तो इस प्रोग्राम को ज़रूर यूज़ करें ही करें। वैसे आप चाहें तो एक से डेढ़ महीने में एक बार करेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा, जिससे कि आपकी एयर कंडीशनर की लाइफ भी बढ़ेगी, आपको अच्छी देखने को मिलेगी और आपको cooling भी बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। तो दोस्तों ये रही complete information Mitsubishi inverter air conditioner की इस remote के बारे में, जहां पर हमने एक एक फंक्शन को आपको डिटेल में एक्सप्लेन किया है। उम्मीद है दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपके सारे डाउट्स जरूर क्लियर हुए होंगे। अगर आपको ये वीडियो जरा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कीजिए और अगर आपको कोई सवाल है तो प्लीज़ कमेंट जरूर कीजिएगा, आपके कमेंट का आंसर आपको हमारी ओर से मिल जाएगा। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलता है बहुत जल्द एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।